हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा, राधे राधे जी। देखिए आज लड्डू गोपाल जी के लिए मैं आपको इस ड्रेस को बनाना सिखाऊंगी फ्रेंड्स। और देखिए काफ़ी इजी ड्रेस है, बहुत ही सुंदर लगती है जब लड्डू गोपाल जी पहनते हैं। और किसी भी साइज़ में आप इसको बना सकते हो। सभी साइज में बनाना हमने इसी वीडियो में बता दिया है। कलर कॉम्बिनेशन अपने अनुसार ले सकते हो। और ये ड्रेस हमारी 4 और 5 नंबर लड्डू गोपाल जी की है। और सभी साइज में कैसे बनाएंगे आप वीडियो को पूरा देखिए, आपको पता चल जाएगा। और ड्रेस बनाना शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए। और देखिए हमारे लड्डू गोपाल जी ने ड्रेस को पहन लिया है। और देखिए कैप भी हमने इसको उनको पहना दी है। और देखिए काफ़ी सुंदर लगती है। देखिए ड्रेस बनाने के लिए जिस किसी भी साइज़ में बनाओगे आप, आप अपने लड्डू गोपाल जी की एक ड्रेस ले लीजिए जो उनको एकदम सही आती हो। और देखिए हमने अपने लड्डू गोपाल जी की ड्रेस ले ली है। और ये हमारी 4 और 5 नंबर लड्डू गोपाल जी की ड्रेस है। और उनसे हम यहाँ पे चैन बना के और देखिए इस तरीके से हम मेजरमेंट लेंगे। जितनी हमें देखिए जितनी हमारी चोली है उतना ही हमें मेजरमेंट लेना है इस तरीके से। और फिर हमें स्किप भी करना है 3 चैन को, यहाँ पे एक जितना ही लेते हुए हमें 3 चैन को स्किप करना है। और हमने यहाँ पे ये देखिए 20 चैन ली है। देखिए फ्रेंड्स हम आपको शुरू से दिखा देते हैं। हम पहले फंदे में यहाँ पे नोट लगाएंगे और फिर हम यहाँ पे चैन बनाएंगे। चैन को हमें थोड़ा थोड़ा ढीला ही रखना है जिससे क्रोशिया हुक को हम आसानी से इसमें डाल सकें। और यहाँ पे हम 20 चैन बना लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे ये 20 चैन बना ली है। अब 1 2 3 3 चैन को स्किप करके फोर्थ चैन में से यहाँ पे हमें डबल क्रोशिया बनाना है। एक 3 की चैन हो गई हमारी। और सभी चैन में से हमें 1 1 डबल क्रोशिया बनाना है। और तो टोटल हमारे यहाँ पे 18 डबल क्रोशिया हो जाएंगे, क्योंकि एक शुरू में हमने 3 की चैन हो गई और जो हमने फंदे में नोट लगाई थी एक फंदा हमारा वो हो जाता है, तो हमारा यहाँ पे 18 हो जाएगा। 20 हमने चैन ली थी। और इसी तरीके से हम इसको बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे 18 डबल क्रोशिया हो गए। सभी चैन में से 1 1 टाइम्स लिया है हमने।
काउंट करने के बाद हमारे यहाँ पे एटीन हो जाते हैं। अब हम इसका सेकंड रो बनाएंगे। तो हमें इस पे आउटलाइन बनानी है दूसरे कलर से। कलर आप अपने अनुसार ले सकते हो फ्रेंड्स। देखिए अब हम फंदे में इस तरीके से यहाँ पे जॉइंट कर लेंगे धागे को। इस तरीके से आप नोट लगा के भी जॉइंट कर सकते हो। और हम यहाँ पे टू चैन बना लेंगे। टू चैन बना के हमें हाफ क्रोशिया बनाना है। एक्स्ट्रा धागे को हम कट कर देंगे इस तरीके से। और देखिए अब हमें जो हमारा ये चैन का फंदा है, जो हमने यहाँ पे थ्री चैन बनाई थी, एक डबल क्रोशिया है हमारा, उसमें से हमें हाफ क्रोशिया बनाना है। वन, इन धागों को इसी के अंदर ले लेंगे, टू, थ्री और एक हमारी टू चैन होगी, तो हमारे फोर हाफ क्रोशिया हो जाएंगे। अब हमें सभी डबल क्रोशिया के सेंटर में से वन वन हाफ क्रोशिया बनाना है। देखिए सभी के सेंटर में से, हम चैन में से नहीं बनाएंगे, डबल क्रोशिया के जो बीच में से सेंटर में से बनाएंगे इस तरीके से। कोई भी स्किप नहीं करेंगे, सभी डबल क्रोशिया के सेंटर में से वन वन हाफ क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस तरीके से बनाएंगे डबल क्रोशिया के सेंटर में से। और इसी तरीके से हम अपना रो कंप्लीट कर लेंगे। देखिए यहाँ तक हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए इस तरफ से भी हमें ऐसे ही बनाना है, ऐसे हाफ क्रोशिया वन टू थ्री और फोर, फोर हाफ क्रोशिया हमारे इधर से हो जाएंगे और फोर हमारे उधर से हो गए। अब सभी डबल क्रोशिया के सेंटर में से हमें वन वन हाफ क्रोशिया बनाना है और इसी तरीके से हम रो कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने ये रो कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए यहाँ से हम स्लिप स्टिच करके धागे को कट कर देंगे और धागे को हमें रॉन्ग साइड से की तरफ देखिए इस तरीके से क्रोशिया हुक की हेल्प से अंदर ही ऐड कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसी तरीके से दो बना लिए हैं, दो पट्टियाँ हमने यहाँ पे तैयार कर ली है। ये हमारे लड्डू गोपाल जी की चोली हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स इसमें बहुत ही इजी चोली है ये, किसी भी साइज में आप इसको बना सकते हो।
ये हमारे चार और पाँच नंबर लड्डू गोपाल जी की है। अगर आपको बड़ी बनानी है दस बारह नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए, तो जो हमने हाफ क्रोशिया बनाई है वो आपको डबल क्रोशिया में करना है और सेम ऐसे ही बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम इस कलर के धागे को यहाँ पे जॉइंट कर लेंगे। वन टू थ्री, थ्री चैन बना ली हमने यहाँ पे। फिर देखिए इससे नेक्स्ट चैन में से वन डबल क्रोशिया बनाएंगे और थ्री की चैन को भी हमें काउंट कर लेंगे डबल क्रोशिया में। टू हो गए हमारे यहाँ पे। अब थर्ड में से देखिए इससे नेक्स्ट में से बनाएंगे, इसमें से हमें टू डबल क्रोशिया बनाना है एक ही चैन में से, तो हमारे यहाँ पे फोर डबल क्रोशिया हो जाएंगे। फिर इसे नेक्स्ट में से भी हमें टू डबल क्रोशिया बनाना है, वन और देखिए टू। इस तरीके से देखिए सिक्स हो गए हमारे। हमने यहाँ से इस पट्टी में से हमने सिक्स डबल क्रोशिया बना लिए। अब नेक्स्ट को उठाएंगे और नेक्स्ट में से भी हमें सिक्स बनाना है। देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे इस चैन में से ऐसे ये वन डबल क्रोशिया हो गया हमारा। अब इसे नेक्स्ट चैन में से डबल वन डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे, और फिर से नेक्स्ट में से हमें टू डबल क्रोशिया बनाना है, वन और देखिए टू, ये भी फोर हो गए हमारे। फिर इसमें से हमें टू बना लेना है ऐसे, तो हमारे इस तरफ भी सिक्स हो गए। तो हमारे टोटल यहाँ पे बारह डबल क्रोशिया हो गए, ट्वेल्व ऐसे दोनों तरफ से सिक्स सिक्स बना लिए। अब हम वन टू थ्री, थ्री चैन बनाएंगे। थ्री चैन बना के हमें टर्न कर लेना है और देखिए जहाँ पे हमने थ्री चैन बनाई है उसी चैन में से हम वन डबल क्रोशिया बना लेंगे ऐसे। फिर नेक्स्ट में से बनाएंगे, सभी चैन में से हमें यहाँ पे दो दो डबल क्रोशिया बना लेना। देखिए हमारे यहाँ पे बारह डबल क्रोशिया है तो हमारे यहाँ पे चौबीस हो जाएंगे, ट्वेंटी फोर हो जाएंगे डबल क्रोशिया। इसी तरीके से बनाते हुए सभी चैन में से दो दो बार बनाना है हमें। देखिए फ्रेंड्स, सभी चैन में से हमने दो दो बार डबल क्रोशिया बना लिए हैं। देखिए इस तरीके से। अब यहाँ से हमें नेक्स्ट कलर ज्वाइंट कर लेना है थर्ड रो में, और देखिए इस तरीके से हम इसको ज्वाइंट कर लेंगे ऐसे। मैंने यहाँ पे थ्री चैन बना ली है। इसको ज्वाइंट करने के बाद धागे को हम इसी के अंदर ले लेंगे अंदर की तरफ, और इस धागे को हमें यहाँ पे कट कर देना है ऑरेंज कलर के। और देखिए इसी चैन में से बना है, यहाँ पे डबल क्रोशिया के सेंटर में से लेना है हमें।
थ्री चैन बनाने के बाद जो हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया है इसके बीच में से लेना है ऐसे वन टू और थ्री, ऐसे हम पफ स्टिच बना लेंगे ऐसे। और देखिए इस एक्स्ट्रा धागे को हम कट कर देंगे। अब सेंटर में हमें चैन लेनी है वन, फिर नेक्स्ट में से वन टू और देखिए थ्री, फिर यहाँ पे ऐसे पफ स्टिच बनाएंगे। इसमें अब हमें टू टू चैन लेनी है सभी के सेंटर में। शुरू में हमने वन ली है और थ्री टाइम्स धागा लेंगे, फिर देखिए वन और टू, टू चैन बनाएंगे। सभी डबल क्रोशिया के सेंटर में से हमें पफ स्टिच बनानी है, कोई भी हमें स्किप नहीं करना है, सभी में से हम बना लेंगे। और देखिए इसी तरीके से हम अपने इस रो को कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने रो कंप्लीट कर लिया है और धागे को हम यहाँ से कट कर देंगे। और देखिए इतनी लड्डू गोपाल जी की ड्रेस हमारी रेडी हो गई। अब यहाँ से हमें नेक्स्ट कलर लगाना है। सीधी तरफ से जो हमारा ये सीधा आएगा उस तरफ से हमें यहाँ पे इसको जॉइंट कर लेना है धागे को। उधर से हमारा रोंग सॉरी बैक साइड से है और इधर से हमारा सीधी तरफ से है, सीधी तरफ से ही हमें लेना है इसको। और यहाँ पे थ्री चैन बना लेंगे हम। थ्री चैन बना के हम वन डबल क्रोशिया बनाएंगे। हमारे यहाँ पे टू डबल क्रोशिया काउंट होंगे। अब देखिए अब हमें यहाँ पे इसको स्किप करना है, इसे नेक्स्ट डबल सॉरी इसके सेंटर से वन सिंगल क्रोशिया बनाना है। एक एक को हम स्किप करेंगे, फिर वन टू और थ्री, फिर वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार थ्री चैन और वन डबल क्रोशिया। फिर देखिए इसको स्किप करेंगे, इसे नेक्स्ट में से वन सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए एक एक को स्किप करना है और इसे नेक्स्ट में से सिंगल क्रोशिया बनाना है। फिर थ्री चैन और वन डबल क्रोशिया, इसको स्किप करेंगे, इसे नेक्स्ट में से बना लेंगे। फिर वन टू थ्री, थ्री चैन और इसमें से वन डबल क्रोशिया। देखिए वन, वन को स्किप किया, इसे नेक्स्ट में से वन सिंगल क्रोशिया, फिर वन टू थ्री और फिर वन डबल क्रोशिया, फिर वन को स्किप करेंगे, फिर इसे नेक्स्ट में से इसी तरीके से फ्रेंड्स हम अपने रो को कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने रो कंप्लीट कर लिया है और लास्ट में हम आ गए। वन को स्किप करेंगे, यहाँ से हम इसको जॉइंट कर लेंगे और धागे को हम एक चैन बना के इसको कट कर लेंगे यहीं से। और देखिए एक तरफ से हमारे लड्डू गोपाल जी की ड्रेस रेडी हो गई।
और यहाँ से हम इसको कट कर लेंगे धागे को और इसके रॉन्ग साइड से अंदर की तरफ ऐड कर देंगे क्रोशिया हुक के हेल्प से, ऐसे इस तरीके से। अब देखिए जैसा हमने इस तरफ से बनाया है ऐसा ही हमें दूसरी तरफ से भी बनाना है, सेम ऐसे ही बनाना है। आप चाहे तो वीडियो को रिवर्स करके भी इधर से बना सकते हो। जैसा हमने इसको इस तरफ का पार्ट बनाया है ऐसा ही हमें दूसरी तरफ का भी बनाना है, जहाँ से हमने इसको बनाना शुरू किया है। और देखिए लड्डू गोपाल जी को इस तरीके से आएगी ये ड्रेस और काफ़ी सुंदर लगेगी और पहनाने में भी बहुत ईजी है। और देखिए हमने दूसरी तरफ से भी इसको रेडी कर लिया है। अगर आपको समझ नहीं आया तो आप शुरू से फिर से दोबारा से रिवर्स करके वीडियो को देख सकते हो। इधर का जैसा हमने इधर से बनाया था ऐसा ही हमने इधर से बनाया है। और एक पतली डोरी मैंने बना ली है चैन बना के। जब लड्डू गोपाल जी को हम पहनाएंगे तो उनके यहाँ कमर पे बांध देंगे, या आप ड्रेस में भी इसको ऐड कर सकते हो, क्रोशिया हुक के हेल्प से डाल दोगे। और देखिए इस तरीके से हम लड्डू गोपाल जी को पहनाएंगे। काफ़ी इजी है पहनाना, काफ़ी इजी ड्रेस है ये। एक बिगनर भी इसको अपने लड्डू गोपाल जी के लिए आसानी से बना सकता है। और देखिए फ्रेंड्स काफ़ी सुंदर लगती है पहनने के बाद, डिज़ाइन भी आप अपने अनुसार इसमें डाल सकते हो। अब हम लड्डू गोपाल जी की कैप बनाएंगे ड्रेस से मैचिंग की। तो देखिए कैप बनाने के लिए हम ऐसे लूप बना लेंगे और लूप बना के फिर हम थ्री चैन बनाएंगे। थ्री चैन बना के देखिए फिर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और हमें यहाँ पे देखिए फिफ्टीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। और देखिए मैं सॉरी हमें नाइन डबल क्रोशिया बनाने हैं, तो मैंने यहाँ पे नाइन डबल क्रोशिया बना लिए हैं इस तरीके से ऐसे। फिर हम नेक्स्ट रो बनाएंगे, जहाँ पे हमने थ्री की चैन बनाई है वहाँ उसी में से हमें वन डबल क्रोशिया बनाना है। एक डबल क्रोशिया हमारा बढ़ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे हर पांचवी चैन पे हमें वन डबल क्रोशिया बनाना है। इस रो में हमारे थ्री डबल क्रोशिया इंक्रीज हो जाएंगे, नाइन थे यहाँ पे तो हमारे यहाँ पे बारह हो जाएंगे। सेकंड रो में हमारे बारह डबल क्रोशिया हो जाएंगे। हर पांचवी चैन पे हमें बढ़ाना है, एक हमने शुरू में बढ़ा लिया, फिर पांचवी चैन पे, फिर एक लास्ट में बढ़ा लेंगे। तो इसी तरीके से हमारे यहाँ पे बारह हो जाएंगे, नाइन थे।
अब स्लिप स्टिच से इसको जॉइंट कर लेंगे इस तरीके से। अब लास्ट का रो हम इस कलर से बनाएंगे। इस कलर को यहाँ पे हम जॉइंट कर लेंगे। फिर थ्री की चैन बनाएंगे, फिर इसी चैन में से वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में से वन, इसमें भी हमें फाइव चैन के बाद वन एक डबल क्रोशिया इंक्रीज़ करना है। इसमें हमारे टू डबल क्रोशिया हो जाएंगे, टू और थ्री। यहाँ पे हमारे बारह थे तो हमें फिफ्टीन डबल क्रोशिया कर लेने हैं इसमें। तीस चौथी या पांचवी चैन पे हम एक डबल क्रोशिया बढ़ा लेंगे। देखिए अब यहाँ पे हम इसमें से टू डबल क्रोशिया बना लेंगे, ऐसे वन और इसमें से एक और। इसी तरीके से हमें इस रो को कंप्लीट कर लेना है ऐसे ही बनाते हुए। तो हमारे यहाँ पे टोटल फिफ्टीन डबल क्रोशिया हो जाएंगे लास्ट के रो में। देखिए फ्रेंड्स, हमने रो कंप्लीट कर लिया है। इस तरीके से हमारे लड्डू गोपाल जी की कैप बनी है। अब देखिए यहाँ पे हम स्लिप स्टिच से इसको जॉइंट कर लेंगे लास्ट में, थर्ड चैन में से ऐसे, और धागे को कट कर देंगे। तो देखिए हमारे लड्डू गोपाल जी की एक प्यारी सी क्यूट सी कैप बन गई और देखिए एकदम फिट आई है उनको। ये, ये कैप हमने चार नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बनाई है। देखिए उनको एकदम फिट आई है और ड्रेस भी कितनी प्यारी लगती है और हमारे लड्डू गोपाल जी कितने क्यूट लगते हैं इस ड्रेस को पहन के। पहनाने में भी कोई दिक्कत नहीं है और लड्डू गोपाल जी को भी आराम मिलेगा इस ड्रेस में। आप भी अपने लड्डू गोपाल जी के लिए ज़रूर बनाएं। Thank you.